हेलो एवरिवन गुड मॉर्णिंग वेलकम टू किशो किचन आज हम आप लोग के साथ सीयर करने जा रहे हैं बैंगन का एक बहुत ही डिलीसियस रेस्पी जिसे अगर आप एक वर खा लेंगे तो बार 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 बैंगन को एत ही बनाएंगे और इसकी जितनी भी सारी रेस्प सबजी को बनाने के लिए हमने आ लिया है छोटा वाला बैंगन जिसको हमने अच्छे सेवास किया हुआ है आप बैंगन को यह ले सकते हैं जो आपके पास सेव लेवल हो अब हम इसको कट करेंगे हमें इसे पूरा कट नहीं करना है हमें इसको ऐसे नहीं कट करना कि यह तो हमने यह सारे बैगन को कट कर ली हैं आप भी बैगन को बिल्कुल इसी तरह से काटे अब हम इसका मेरी नेशन करेंगे इसके लिए हम इसमे डाल रहें लगए अब हाप टीस्पून रिड़ चिली पाउडर हाप टीस्पून टर्मरीक पाउडर वन टीस्पून कर्ड हाप टीस्पून हो इसमें डाल रहें नमक और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे आप इसको बहुत ही केरफुली मिक्स करें ताकि बैगन जो है और टूटे नहीं तो यह मिक्स हो गया है अब हम इसको 5-7 मिनट के ऐसे ही छोड़ देंगे अब हम पैन को गरम करेंगे उसमें डालेंगे लगवा 2-3 टेबली स्पून ओयल अब हम इसमें डालेंगे हाप टीस्पून जीरा कुछ खड़े मसाले लाइक दालचीनी जावित्री छोटी लाइचीन लॉंग और इसको रोष्ठ होने देंगे जीरा रोष्ठ हो चुका हम इसमें डालेंगे 4-5 लासुन की कलिया थोड़ी सी काजू अब हम इसमें डालेंगे ओनियन जीसको हमने फाइनली चॉप्ट किया हुआ है चॉप्ट टमाटर अब हम इसको कंटिन्यू चुलाते हुए मिडियम फ्रेम पे 2-3 मिनट के लिए सॉटे करेंगे ताकि ओनियन जो है अलका सॉप्ट हो जाए और यह अलका सॉप्ट हो जुका है हम इसे ओवर कुक नहीं करना है क्योंकि हमको इसका पेस्ट बनाना है अब हम गैस का फिलिम आफ कर देंगे और इसे तिल से बाहर कर लेंगे और जब यह थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे हवा हम रेटन को फ्राइब करेंगे से इसके लिए जावा ओफ लाएल और में डालेंगे बेंगन को मिनटलाते हूई मेडियूम भी लेम पहलका फ्राइब करेंगे इसको हईए आख किरल से fak Pewe लेंगे तो बैगल जो होब का फ्राइए हो चुका है आप दीख सकते हैं या उपर से हलका सौब्ट हो चुका है इसे भी अब हम पैन से बाहर कर लेंगे फिर से हमने सेम पैन में डाला हुआ है थोड़ी सी जीरा और तेजबता और इसको भी हम रोश्ठ होने देंगे जीरा रोष्ट हो चुगा हम इसमें डालेंगे ओनियन टमाटर का पेच जिसको हमने बनाया हुआ था और इस टेमें हम गैस का फिलिम रोग कर देंगे का साति हमें डालेंगे बागी के मसारे हाइफ टी स्पून में और डाल रहें रेट चिली पॉडर हम यह रीड चिली कम ही डाल रहें क्योंकि हमने बैंगान में अलएदी डाला हूआ है अब टीश्पून टर्मडी पॉडर है तोड़ा सा पानी मसाला को पकने के लिए है अब हम इसे continue चुलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए कुक करेंगे ताकि मसाला जो अच्छे से फ्राई हो जाए मसाला फ्राई हो जोगा है क्योंकि इसे जो है oil separate होने लगा हम इस में डाल रहे है कॉर्ड और इस темп फिर से हम plus light का फ्रेम लोग कर देंगे कई वर क्या होता है मिडियम या high flame पे कॉर्ड डालने से कड़्ड फड़ जाता है और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगी अब हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ी सी कसूरी में थी इससे सबजी का फ्लेबर बहुत ही अचाहता है नमक नमक अपने टेस्ट के कोडिंग ही रखें अब हम इसको कवर करके 2-3 मिनट के लिए और कुक करेंगी और बीच-बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे 2-3 मिनट के बाद हम लीट को आटा कर देखेंगे आप देख से ते मसाला जो है बहुत तिछे से फ्राई हो चुका है अब हम इसमें डाल रहे हैं फ्राई किया हुआ बैंगन और इसे भी एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे साथी हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा चॉप्ट कोडिय अंडर लीफ आप चाहें तो इसे लास्ट में भी डाल सकते हैं अब हम इसमें डाल रहे हैं गिलास पानी ग्रेवी के लिए पानी अप अपने सबजी के कॉण्टिटी के कॉडिंग कम जादा कर सकते हैं और फिर से हम इसको कवर करके मीडियम फिलेम पर 5-7 मिनट के लिए कूप करेंगे और बीच बीच में हम इसे चला देगे 5-7 मिनट के बाद हम लही रड़ा कर देखेंगे आप देख सकते हैं सबजी जो है हमरा रेडी है अब हम गैस का फिलिम आउप कर देंगे और चलिए आपको सर्फ करके दिखाते हैं तो हमने इसे आएक बोल में सर्फ किया आप देख सकते हैं देखने में बहुत ही डिलीचेस दीख रहा है या खाने में भी उतना ही टेस्टी लगता है आप इसे रोटी, राईस, फराठा, या नान के साथ सर्फ कर सकते हैं आप इसे जरूर ड्राइ करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लिए तो पिलिज इस वीडियो को लाइक करें, सेयर करें, कॉमेंट करें इन चैनल को सब्सक्राइब कर, बेल इकन को जुरूर पेस करें, ताकि मिली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जा सकें, ओकी बाई मिलते हैं फिर आपसे एक नेक्स टूडियो में तब तक कि लिए टेक केर, थैंक्स पर वाचिंग